यहां पे शिलिंग पेपर हो रहा है, डबियों में डल रहा है, शिलिंग होता है, काटनों में डलता है, और माल तेयार, पांच काटन सेल करते हैं, पचास जार रुपे महिना मैं आपको देता हूँ, दस काटन सेल करते हैं, लाक रुपे महिना में से ले, लिखके दूँगा, गरंटी दूँगा इस चीज के लाग रुपए मैं आपको दूँगा मेरी फैक्टरी के दर्वाजे आपके लिए खुलें पूरा साल खुलें और अगर स्टार्ट करें तो इस काम के लिए जो है वो लाग रुपए भी बहुत ज्यादा है सैटप यहां पे तयार होके वहां पे इस्टाल करके देंगे अगर वो कहता है कि हमें बंदा दें उसके साथ बंदा जाएगा और वहां पे उसको सैटप मुकमल लगा के इस्टाल करवा के जब तक वो सैटिफाइज नहीं होता वो मुतमई नहीं होता हमारा बंदा वापस नह आएगा मेरे साथ मुझूद है शफी और रह्मान जो के मुलतान के रहाइशी है कुछ रोज पहले अपनी एक मशीन लगा के चोटी सी फैक्टरी लगा के अपने गर में खुद काम किया करते थे लेकिन इस वक्त इन्हों ने बहुत बड़ी फैक्टरी बना ली है और इनके प आपका शुकरिया दा करूंगा कि आप मेरे पास है देखें मेनत करने से इनसान को बहुत कुछ मिलता है अगर आप मेरे चैनल पर पर पुरानी वीडियो देखे ना तो आपको अंदाजा होगा कि यार एक बंदा कहां से उठके कहां तक पहुंचा है चोटे से सैटप से आपकी कामियाब होंगे तो मैं खुद बखुद कामियाब हो जाओंगा और आपकी दौाओं की वज़ा से आज इतना बड़ा सैटप की तरफ आया हूँ यह सिर्फ और सिर्फ मैं क्रेडर देना चाहूंगा अपने उन दोस्तों को जिन्होंने मेरा साथ दिया और आज आज बाग तो नहीं दिखा रहे कि लोगों को लालच तो नहीं दे रहे कि लोगों का पैसा बटोरने के लिए तो नहीं कुछ कर रहे देखें जी लालच देकर या बटोरने के काम वो करते हैं जिनके पास रोजगार नहीं हो जिसे ऐसे बंदे समझ लें जिनके पास खुद अगर आप सीनाब आ सकते हैं अगर आप मेंद कर सकते हैं और आप चाहते हैं कि अपनी जिंदकी को बदलें नोक्रियों में कुछ नहीं पड़ा मेरे भाई मेने भी नोक्री की है तीन साल नोकरी की है, नोकरी में सिर्फ घर का चुला मुश्कल से जलता है और जिस तरह महंगाई बढ़ रही है और तंखाएं दस परसेंट बढ़ाते हैं और महंगाई जो है वो दो सो परसेंट बढ़ती है, यार कैसे गुजा रहा होगा मुझे आप समझा दें, कारोबार जो है वो नसलों को पालता है और एक फैक्टरी जो है वो पूरे खांदान को चलाती है यहाँ पे जो मेरे अदाएं बढ़ देखें जो घर हैं, उनको भी साथ मिला लिया उनसे پैकिंग का काम करวाते हैं, वो लोग जो बेरसगार थे जो केदा थे हैं, यार हमसे कुछ ना को काम ही नहीं हो रहा, कुके मिली नहीं रहा वो मेरे पास है, इन्शाल units TurisPs जो मुझे आऊ टेकनीक दी है, जो कमाने का फन करें ना तो इस काम के लिए 50 लाग रुपए भी कम है और अगर स्टार्ट करें तो इस काम के लिए जो है वो लाग रुपए भी बहुत ज्यादा है करने वाला हो तो मैं यही कहता हूं कि आप जो है न स्टार्ट कर रहें तो इतने पैसों से ना करें कि आप छोटा सा छोटे स स्थाट करें कम से कम से कम बजट में आप स्थाट करते में तो आप तरक्य करते हैं अब भार-बार कोशिश नहीं आता जब उनको बेचना आजाए तो जेब खाली हो जाती है और बाद में कहते हैं शवी भाई यह हमारी मिशीन भी कवाद हो नहीं तो कबाड में जा रही है मारी तो देखें ऐसे लोगों से बचे मैनुफेक्स से जो मिशीनरी बनाता है ना हम खुद भी मिशीनरी दे लेकिन लेकिन हम पहले कहते है के बेचना सिको देखे सबगना के यृoren के सजय कर देना कोई बढ़ी बात नहीं है मैसीनरी लगाना कोई बड़ी बात निहां में मैं मकसद को बेचना अगर आपको बेचना आता है तो आ अप किसी से भी मालं उठाके मार्कीन में सेल करें आप पैसे कमाएंगे आप 10 लाग 20 लाग के मिशीनरी लगा के बैर जाएं लेकिन कुछ भी नहीं होगा जब तक आपको बेचना नहीं आता अच्छा आजए फैक्टरी का विजट करवा दें मिशीनों का विजट करवा दें और बिजनस लोगों को बताते हैं कि बिजनस क्या है आपको लिए आपना स्टोक पड़ा गया है अचा जी दिखाये का क्या दिखाने लगे थे आए जी अम को अपना प्रोडेक्शन हाल दिखाते हैं यह अमारी लेबर है यह इसको काम हो रहा है यह माल पैक हो रहा है यह माल वहां से तियार हो जाता है और यहां पे पैकिंग का मरहला है यहां पे शीलिंग पेपर हो रहा है डबियों में डल रहा है शीलिंग होता है कार्टनों में डलता है और माल तियार ठीक है यहां पर प्र है । डिफेरंट ब्रैंड नजर आ रहे हैं इसकी क्या वजवात हैं सर इसकी वजवात मैं आपको बताता हूं इसकी में वज़ा यह शीनरी के लिए चाहिए आपको पैसे मेशीनरी लगाने अपने नाम का ब्रैंड को रिजिस्टर करवा लें और डाई बनवा लें आप अपने नाम से ब्रैंड बनवाएं मैनिफेक्टिंग करवाएं मेरे से करवाते हैं हाजर हो किसी से भी करवाते हैं सबसे पहले मैं मश्रा यही देता हूँ कि आप जो है ना मैनिफेक्टिंग करवाएं जब आप मैनिफेक्टिंग करवाएंगे और उसके बाद मार्कीड में उतरेंगे जब आपकी मार्कीड स्टॉंग होती है आपको पता है कि यार मेरी एवड़ ठीक है अब मैं मार्कीड में काम्याब हो उसके बाद मिशिनरी की त किरते हैं सर देखें सैट अब लगाना चोंता है हमारे पास तीन LAK 17 LAK 10 लाक रुप расск ciąяг जितना चाहें आपको समें سैट अब लगा के देंगे यह हमारे पीर भाई यह पीर जाप ओर यहा आप को सैट अब जो कोई फीस नहीं है कोई फीस हमनी चार्ज करते आप आएं काम सिखें मिशीनरी चाहिए पीर साफ से राफ़ा करें आपको हर तरह की मिशीनरी मुएसर होगी आपको मिलेगी इसके लावा अगर आप अपने नाम का ब्रैंड बनाना चाहते हैं मैं मशुरा यही देता हूं कि सीना बानाया मैंनद करनी है तो कम से कम अपने ब्रैंट पर करो अगर आज आप पोदा लगाओ ग copied लगांड जो लोगाना चाहते हैं और दूसरा अपने यह कंडेर करना अगर वो कहता है कि हमें बंदा दें उसके साथ बंदा जाएगा और वहां पर उसको जाए वो सैटर मुकमल लगा के इंस्टाल करवा के जब तक उस सैटिफाइज नहीं होता वो मुतमें नहीं होता हमारा बंदा वापस नहीं आएगा आपकी मुकमल करने के बाद आपका रजल निकालने के बाद बकाया पेमल लेते हैं हम आपके घर पे जागे आपको मुतमें करके आपका काम चलाने के बाद आपसे पैसे लेते हैं चलें जी क्या बात कर दी इन्होंने पैसे भी कह रहे हैं जिए तब लेंगे जब आपका सेटप इंस्टॉल हो जाएगा लेकिन वह सारे नहीं कुछ आपसे अडवांस भी लेंगे अच्छा ये चल रहा है सेटप जी सर ये अभी निकल रहे हैं रोड ठीक है रोड के बाद हो ये समया हैं अब देख सकते हैं कि ये अभी इसमें डालेंगे मिशीन में और उसके बाद जो है ये बार बन जाएगी ये सामने ये रोड बन रहा है जो ये चेक करें उसके बाद इसकी कटिंग होगी पर इस पर स्टेंप किया जाएगा ये इदर त्यार पीस पड़े बिए इसकी की में रिमेंगे ये जाएगा खांए can तो ये सामने डिखाए है और ये दो मिशीने के काम बढ़े खिए साधा है थाय अर आधा मिशीन किया जाता है जिसके बाद जितगिया ओगा खिए आपका ब्रैंड बनता है खो के नाम के स्टेंप हो जाएगी आप अपने नाम बनवाएं रेपर बनवाएं ब्रैंड को रिजिस्टर करवाएं और मैनफेक्ट्रिंग करवाएं जब आप इस काम्याब हो जाते हैं आपकी सेल जो आपकी मार्कीट स्टॉंग होती है तो आप मिशीनरी की तरफ आजएं जो सैट अप केंगे जितने में केंगे आपको लगव सैट है इसके साथ आपको मिलेगा पावर प्रेस और इसके लावाब मिक्स्टर पचास केजी का साथ कटर होगा ठीक है जी और इसे बड़ा सैट इप यह चोटा लगवाना चाहते है उसका पिर अपर जो यह वह आठींच का प्लोडर है फिर दस इंच का प्लोडर है इतने ग्राम का साथ है क्या इसकी त्यारी है असी ग्राम का साथ बने है अगर यह मार्कीड में सतर रुपय का सेल होता है और यह त्यार कितना होता है यह तीस रुपय का त्यार होता है अगर आप कहते हैं कि यार तीस रुपय आप पच्छीस का भी कहते तो पच्छीस रु हमा सकते हैं ठीक है जीआ यह अगर आप 10 रुपे का सो गराम का त्यार करें साड का दुकांदार को देते हैं दुकानदार 9 रुपय का सेल करते हैं 10 रुपय आप मामूली 10 रुपय भी रखते हैं एक कार्टन में कितने हैं जी यह देखें 48 पीस का कार्टन होता है तो 480 रुपय जो है न वो आपको जो है न वो एक कार्टन में प्रॉफिट है 480 रुपय एक कार्टन में आप ज्यादा आप खुद कैलकुलेशन कर लें, 10 रुपे पर पीस, 48 पीस के 480, 5 काटन सेल करते हैं, तो एक दिन का बनता है 2400 रुपे, और एक मीने की अवरेज निकालें, 26 दिन काम करें, 4 दिन जुम्मे की छुटी निकाल दें आप, फिर भी 62,000 पे अवरेज बनती है, 12,000 आप फ्यूल क में चले जाते हैं, उसकी क्या वजुहात हैं? देखे सर, इसका सिंपल समझाने का तरीका यही है, देखें, आप जी स्कूल में पर्दद इस कुलास में बच्चे कितने थे? 40-50 की तादा थी. तो उसमें सारे पास हो जाते हैं हर साल? नहीं, ये तो एक सिंपल सा सवाल है, ह आप असानी से 50,000 अरफे मीना कमा सकते हैं, पसीना बहना पड़ेगा, आप 50-55 दुकाने करें, 30 दुकानदार कहते हैं हमने नहीं लेना, आप भी मुराल हो जाते हैं, आप छोड़ देते हैं, यार ये क्या, ये तो काम ही बेकार है, बाइजन मुस्तकिल मुझाजी चाहिए मेनद चाहिए इसके लिए, आप मुस्तकिल मुझाजी से काम करें, बार बार जाएं, कोशिच करें, ट्राइ अगें, एंड अगें, क्रॉज इस रोड एंड गेट ब्रिलियर सकसेट, आप ऐस्ता ऐस्ता जो है, वो दुकानदारों से आपका अतारफ हो जाता है, और आप अ हमारे साथ कर रहे हैं, और लाख और पे इसी चीज़ से कमा रहे हैं, कि उन्होंने स्टार्ट पहले पांच काटन, फिर दस, फिर पंदरा, फिर बीज, आज अलम्दिल्ला उनकी आमदन अच्छी खासी है, चलें जी, आपने बिजनस आइडिया, बिजनस मॉडियूल तो ब पैसा लगाता है, करनी कह जी, नोकरी करनी है, नोकरी में भाईजान नहीं गुजारा होता, कारोबार की तरफ आएं, मैं ये चाहता हूँ कि आप बिजनस की तरफ आएंगे, तो आपको समझ आएगी, आप अगर अपनी जिन्देगी को बेतर बनाना चाहते हैं, मैं पहले अगर जौब कर रहा था, काम कर रहा था, तो मैं उसी बैटका रहता, तो आज मैं इतने बड़े सैट अप नहीं होता, आप यह लोग देख रहे हैं, यह गरीव लोग हैं, यह यहां पे रोजगार कमाने के लिए, आप एक फैक्टरी लगाते हैं, आपकी एक फैक्टरी से 50 ल लगा के वो कमारें हमनी कर सकते, क्या हमनी फैक्टरी, क्या हमने नवाज شरीफ या किसी पुलिटिकल या और की फैक्टरी नहीं कर नहीं होता हैं, हम अपनी फैक्टरी लगायें, उससे लोगों कर रोजगार मिलेगा, हमेशा याद रखो, बेरोजगारी, कभी टेक्स लेती है Σाल बाद टेक्स लेती है तब लेती है आपकी आमदनी पे टेक्स लगता ये नहीं आपने टेक्स वाले के घर के घर के बाहर खड़े होंगा जी हमें भी पैसे दो आपकी bank account पे अगर एक बंदा महीने का 10 लाक रुपए कमा रहे है और साल का क्रोड कमा रहे है अगर वो चंड टेक्स दे दे टेक्स दे देगा तो उसको फरक नहीं पड़ता टेक्स हमारे कामों में ही लगेगा वो देखें अगर आप कमा रहे हो तो टेक्स देना चाहिए लेकिन यह नहीं है जो बंदा स्टार्ट करता है और महीने का 2 या डाइला कमाता है उस पर कोई टेक्स इतना नहीं लगता इस factory का बिजली का बिल कितना है सर इस बिजली का बिल इसका आ रहा है 25 से 30 जार रुपए ठीक है और बंदों का खर्चा कितना होता है और प्राफिट कितना निकलाता है एक factory से अच्छी चल दे तो सर जी महाना अगर देखे एक तो कहते हैं लड़की की हुमर और मत की कमाई कभी नहीं पूछनी चाहिए वो कभी सही नहीं बताते हैं लेकिन मैं आपको बता तूँ के देखें अलहमदलिल्ला तीन साड़े तीन लाक रवे महाना खर्च है लेबर की कॉस्स, सेल्समेन की, सेल्समेन की तनकाई चनकाई निकाल के उसके इलावा अलहमदलिल्ला मैं इतना कमा लेता हूँ कि मेरा जो है, वो फ्यूचर बेतर से बेतर हो रहा है चलें जी, इन्होंने बड़ेचे तरीके से क्लेर कर दिया है इस फैक्टरी को, छोटी से फैक्टरी को आप अपने घर में इजीली लगा सकते हैं घर के किसी भी कौने में लगा लें और बरामदा या ओपने एर को जगा हो आपके पास तो ये बिजनिस आप घर की चट पर भी कर सकते हैं मज़ेवला बिजनिस है, अगर ये चल जाता है तो आपकी जिन्दगी बदल सकती है